कलांजली में आपका स्वागत है नमस्कार मैं चान्द महुमद आज हमारे साथ में है युवा साहितिकार प्रेमचंद गांधी प्रेमचंद गांधी के अब तक दो कविता संग्रे और एक निबन संग्रे प्रकाशित हो चुके हैं देश के विभिन पत्र पत्रिकाओं में इनकी रचनाय और इस्तंब प्रकाशित होते रहे हैं आज हम प्रेमचंद गांधी से बात करेंगे इनके लेखन के बारे में साथ ही साहिति से जुड़े विभिन पहलों के बारे में प्रेमचंद जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है दन्यवाद चांद भाई मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने यहां याद किया इसा शुरूआत करते हैं आपके लेखन से आपका लिखना आपने लिखना कब और किस रूप में शुरू किया कहना चाहिए कि शुरूआत बहुत बच्पन में होगी थी लेकिन कभी सोचा नहीं था कि इसे लेखत बनेंगे हमारे स्कूल में एक टीचर ने एक बार कहा कि तुम सब लोगों को कहा कि आप अपने मन से कुछ भी लिखिये तो किसी ने कविता लिखी किसी ने कहानी लिखी तो मैंने ऐसे ही एक यात्रा संसुराण की तरह से लिखता गया और वो पूरा नहीं हुआ उस पीरेड में तो उन्होंने का कि क्या हुआ तुमारा पॉपी नहीं दी मैंने का भी पूरा नहीं हुआ मेरा लिखना तो ओले ठीक है तुम डूसरे कल ले आना तो फिर मैंने घर तो जने को लगा कि इस लड़के में कुछ है, तब उन्होंने कुछ सिखाया, जो चंद का अभ्यास होता है कविता हो, कविता मैं परले दिह लिखता था, हलागी उन्होंने अभ्यास करवाया था, लेकिन वो नहीं हुआ मेरे से, और मैं शुरू में इस सुसता रहा कि मैं कहा कानिया लिखूँगा, और सच में कहें तो मेरी जो पहली दचना प्रकाशित हुई वो इक कहानी ही थी, और वो कॉलेज की मैगजीन में छपी थी, लेकिन उसी दोर में ये भी हुआ कि जैसे गालिप का एक दीवान में ने हाथ लगिया, बड़ा मोटा, तो उसको मैंने कई प्रभाव में हुआ कि मैंने कुछ शेर नुमा चीजे कहना शुरू किया और अपनी पूरी कोपी भर ली थी, कि शेर गजले लिखे हुई है, और उन दिनों में कुछ प्रभाव अपने बक्ति संगीत का भी था, तो उस हुआ है कि मैंने कई भजन भी लिखे, तो लेकिन फ अपनी लिखना बाता चला कि लिखना, आदूनिक लिखना क्या होता है, तब फिर दिरे दिरे लेकिशों से जुडते गए, आदूनिक साहित ते जो पत्रिकाओं में चपता है, अखबारॉं में चपता है, मुझे यह खुशी होती है कि मैं बतोर अखबार में ने शएद आपने शुरू शुरू में आपने बताया कि शुरू में आपने अपन्यास भी लेखा या अत्रा व्रतांत भी लेखा कविता हैं गजल और शेर के तरह भी आपड़ें आप फिर इस कविता विदा की तरह क्यों आए क्यों लगा आपको कि सब के साथ कविता ज्यादा ठीक रह तो घर बनाने के लिए एक आदमी अकेला घर नहीं बना सकता, अगर आप अपना घर बनाएंगे तो उसके लिए आपको बहुत सारे लोगों की जरुरत होगी, आपको कारीगर भी चाहिएगा, आपको खाती की भी जरुरत पड़ेगी, आपको पलंबर की भी जरुरत पड़े वही उसके निव भी खोद लेगा, वही दीवारे खड़ी कर देगा, वही प्लास्तर कर देगा, सब चीजें अकेले आद्मी के बसके नहीं होती चाहिए, लेकिन फिर उसके बाद मैंने बहुत समय तक कविताएं हैं लिखे, एक समय ऐसा आया कि नहीं आद अब मुझे लिखने चाहिए, क्योंकि एक तैयारी जो होती है, लेखकी वो पढ़ने के भी होती है, असल में जब तक आप बहुत नहीं पढ़ लेते हैं, तब तक आपके पास शब्दों का भंडार, भावनाय तो होती है, लेकिन व्यक्त करने का कोशल है, हमें दूसरे लेखकों से परिनत कर देना, ये बड़े कोशल का गाम, और फिर अगर आपने दूसरे की कोशल को समझा है, तो आपका भी मन करता है कि ऐसा ही कुछ अलग नंका लिखा जाए, अपका पहला जो कविता संग्रे आया, इस सिंफनी में, उसमें आपने किस तरह के कविताएं शामिल की, उस जो कुछ विद्रूपताएं हैं हमारे समय की, तो उन सब में से कुछ हाट कर हमारे एक बड़े कभी मित्र थे निलाब, जिनकी डैथ होगे तो सर बहले, तो निलाब जी वो छापा था इलावाद से और उसका रेस्पोंस बहुत अच्छा मिला मुझे, बहुत सारे लेकों उस पर लिखा भी और संयोग से उस पर हर दो पूरसकार भी जिले, तो फिर उसके बाद वो सिलसला चल पड़ा, कविता हैं सब तरह की लिखी गई हैं, आपको कब लगता है कि कविता लिखी जानी चीए, किसी सब्जेक्ट को किस तरह मेरसूस करना और फिर उसके बाद ले कविता हमेशा आप यह तै करके नहीं कर सकते कि कविता मुझे लिखनी है, वो बिलकुल आप पर आयद होती है मतलब कि कोशिश करके कविता नहीं लिखी जा समयती, आपका जो दूसरा कावे संग्र है, चांद के आईने में, वो उसमें आपने कविता हैं लिखी वो किस तर मेरी दोर था हमारा, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि गालिप का एक बड़ा प्रभाव मेरी मांसिक्ता पर बच्पन में पढ़ गया था, तो इस दूसरे संग्रह में सभी कविता हैं प्रेम कविता हैं और एक ऐसे समय में जब हम लोग लगातार देख रहे हैं कि प्रेम के नाम पर सबसे ज़्यादा बावाल मचता है, प्रेम संबंदों को लेकर समाच इतना ज़्यादा उद्वेलित है, तो ऐसे समय में प्रेम की बात करना जब हर कोई प्रेम का दुश्मन बना जा रहा है, ये एक बड़ी चुनोती की तरह था और मैंने इस दोर में बहुत सा एक संग्रे में भी हैं और उसके अलावा भी और पूरा संग्रे मेरे पास प्रेम कविताओं का तैहार है, आपकी कविताओं में एक बड़ी दादात प्रेम कविताओं की है, दूसरी तरफ आपके नाम में भी प्रेम शामिल है, और तीसरा पहलो ये कि आपने जो कहानिया प्रेम कहानिया जो है पिदेशी इसाहितिम लिखी गे उनका अनुवाद भी किया ये प्रती है आपका जो प्रेम है इस सब के पिछे क्या कारणा है शायद जो नाम का असर होता है कि हर आदमी को जो नाम मिलता है जो कई बार वो से इडेंटिफाई करता अपने हमको कि मेरे न हलांकि ये जब मैंने प्रेम कविता हैं लिखी या उनुवाद कि तो इनुवाद वाला मामलाद वाला था जो आप डेली न्यूous शुडू हुआ जो इसमें ये था कि यूओधा पाड़कों के लिए कुछ विशेच जाना थी तो उसमें इता कि चलो एक कहानीयों का कॉलम प्रेम कवीता और कवीतां पर बात चल ली तो आपके कोई इसी प्रेम कवीता जो आपको पसंद है सारी कवीता है पसंद होती है कवी के लिए कुछ खास पसंद प्रेम प्रेम पर दे लिए मैं सिर्फ एक कवीता आपको सनाऊंगा इसका शीरशक है दूर हों या पास कितनी लंबी दूरियां है और कितनी सीमाएं हैं हमारी बीच कि जब दज से फटा जा रहा हूँ तुमारा सिर मैं कुछ नहीं कर सकता सिवा सांत्वना के दो शब्द कहने के जब तुम्हें सबसे ज़्यादा ज़रुषत होती है मेरी मैं तुम्हारे पास नहीं होता जब तुम्हें चाहिए होता है मेरा हाथ मैं नहीं होता अक्सर तुम्हारे साथ कितनी भूली और भली हो तुम जो सहज ही कर लेती हो मुझ पर विश्वास मैं नहीं जानता कैसे काम कर जाते हैं मेरे कुछ शब्द तेज बुखार या भायानक सिरदर्द में मेरे जुकाम पर घर को अस्पताल बना देने वाली मेरी बातों से क्यों बहल जाती हो इतना भूलापन अच्छा नहीं कब समझोगी तुम कि मेरे शब्द पुर्शोचित संजीदगी से ज्यादा कुछ नहीं तुम्हारे साथ या पास होकर भी मैं क्या कर लेता सिर दबा देता या माथा चूं लेता और तुम खुश हो जाती हैं हम दूर हो या पास मगर एक साथ एक विश्वास भरे इस पर्ष या चुंबन की प्रतीक्षा में जिन्दगी जिने का रोजाना अभ्यास करते हैं आपके इस्तम की जो सब्जेक्ट हैं वो किस तरह के हुआ करते थे असल में तो मैं आर्ट और कल्चर पर जो कॉलम मेरे रहे हैं वो लिखता था लेकिन मुझे यह भी लगता रहा है कि कला और संस्कृति का समाज से भी गहरा संब्द है तो जब अभी मान लीजी किसी चित्र पर या किसी फिल्म पर विवाद हो जा तो मुझे लगता है कि यारी लोग साथ कला को नहीं समझते है तब भुझे कला की सामाजी चेतना क्या होती है उस तरह की चीजों पर मैंने अपने कला वाले इस्तंब लिखे या कि दुनिया भर में जैसे दूसरे देशों के बड़े लेका कहें वो क्या करते हैं, वो कैसे लिखते हैं, उनके विशह क्या होते है एक स्थ पाकिस्तान के पत्रिका के लिए भी काम किया मैंने तो उसमें उनका यह था कि हमसायय देश नाम था उसको अलम का तो वो अर्दू में चटता था तो मैं तो इन्दी में लिखता हूँ लेकिन वो उसको टांसलेशन करते थे टांसलेशन क्या गरना चाहिए, स्क्रिप्ट चेंज करते थे, उसमें ये था कि भारत और पाकिस्तान के जो लोगों के बीच में क्या संबंद होना चाहिए, उसको लेकर इवात होती थी, कि अगर हिंदुस्तान में कोई चीज घटती है, उसका वहाँ पर क्या असर हो सकता है या वहाँ पर कोई चीज हो रही है, तो हम लोग उसके बारे में क्या सूचते हैं, वो बहुत पसंद किया गया, जब मैं वहाँ गया पाकिस्तान दो बार गया हूँ, तो वहाँ के लोगों ने भी बहुत महबबच से, मतलब लेकों के परती, कलाकारों के परती, दोनों दे जब लिखन आ रहा है नया जो लिखा जा रहा है लेकिन जो सबसे बड़ी चीज हो गई है, वो मुझे लगता है कि चौकाने की जो प्रवर्ती है, वो ज्यादा है कि कुछ बहुत स्पार्कलिंग किसम की कुई चीज कह दी जाए और उससे तुरंत में एक जिसको कहते हैं, प्रसिद्धी मिल जाए, लेकिन वो तुरंत की प्रसिद्धी बहुत लंबा नहीं ले जाती है, क्योंकि टिकता वही है, जिसके पास गहराई दुनिया के बड़े लेकों को देखते हैं, तब लगता है कि हम तो कुछ भी नहीं है उनके सामने है, अगर जैसे लेव तोलस्त किये उसके, तो आप सोचों कि अठारा जार पीज लिखने के बाद एक उपन्यास फाइनल हुआ है, तो कितनी मैन अच्छिपी होती है क्रशना के पीछे, और हमारे आज की पीडी के लोगों में शायद इतना धेरी नहीं होगा कि अठारा जार पीज लिखने के बाद सोचे आपका वक्त का तकाजा है कि हमें अपनी बात यही रोक रही होगी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि अपने वक्त निकाला है और साहिते और अपने लेखन से जुड़े विबिन पहलों के बारे में, वक्त हो चुका है, हमें इजाज़े दीजिए, नमस्कार कलांजली में इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलते हैं कलांजली में नई कला और साहित्य गती विद्यों के साथ, नमस्कार